तो जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह आप जो है popup, fly in, blow post, inline और सबसे बेहतरीन lock content email opt in form बना सकते हैं, वो भी DV Bloom email opt in plugin की मदद से। तो मेक श्योर दोस्तों कि आप इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं मैं जो है वो WordPress के डैशबोर्ड में आ चुका हूँ। तो अब हमें जो है सबसे पहले जो है वो डीवी bloom जो है वो इंस्टॉल कर लेना है। और एक चीज़ मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये बेसिकली डीवी का जो bloom plugin है, email opt-in का जो प्लगइन है, इसको आप जो है किसी भी तरीके से मतलब जो है किसी भी थीम के ऊपर जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई इसके अंदर लिमिटेशंस नहीं है। ऐसा नहीं कि ये सिर्फ और सिर्फ divi theme बिल्डर के साथ ही इस्तेमाल हो सकेगा। ये आप जो है कोई सी भी, अगर आप एस्ट्रा इस्तेमाल कर रहे हैं, नीव इस्तेमाल कर रहे हैं, या फिर कोई सी भी थीम फॉरेस्ट से अगर कोई सी भी थीम आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप जो है डीवी bloom जो है वो उसको जो है वो इंस्टॉल कर सकते हैं, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं, हम यहाँ पर आ जाएंगे प्लगइन पे और यहाँ पर आ जाऊँगा दोस्तों मैं सिंपल ऐड न्यू पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक स्पेशल ऑफर अनाउंस करता हुआ चलूँ, वो ये कि अगर आप मेरे रेफरल लिंक के थ्रू WordPress होस्टिंग बाय करेंगे तो मैं आपको एक प्रीमियम टूल्स जो है वो फ्री में प्रोवाइड करूँगा एज ए गिफ्ट, जिसके अंदर दोस्तों elegant themes के सारे प्रोडक्ट होने वाले हैं और उसके साथ साथ S E O press pro होने वाला है, सिक्योरिटी प्लगइन होने वाला है और इस तरह डब्ल्यू पी रॉकेट प्लगइन होने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद है, कौन कौन से प्लगइन अभी अवेलेबल हैं और कौन कौन से नहीं हैं और कौन कौन से आने वाले हैं, तो उसकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो मेक श्योर दोस्तों कि आप उसको चेक कर लें। और अगर आपको कोई भी इसके बारे में सवाल हो तो मेक श्योर कि मुझे contact dot Mohammad Talha at Gmail dot com पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेल सेंड कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह उसका रिप्लाई कर दूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं बाकी वीडियो की तरफ। और यहाँ से दोस्तों मैं क्या करूँगा, अपलोड प्लगइन पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं चूज़ फाइल कर लूँगा। तो उससे पहले मैं जो है सबसे पहले आपको डाउनलोड का प्रोसेस बता देता हूँ। तो सिंपल मैं आ जाऊँगा elegant theme के आप जो है वेबसाइट पर आ जाऊँगा और यहाँ पर मैं आ जाऊँगा अकाउंट पर और सिंपल मैं आ जाऊँगा माई डाउनलोड्स पर मैं क्लिक करूँगा सिंपल। तो जैसे कि इधर आप देख सकते हैं इसने मुझे यहाँ पर रीडायरेक्ट कर दिया है। तो प्रोडक्ट डाउनलोड के अंदर हम आ चुके हैं। जैसे ही मैं स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पर हमारे पास डीवी bloom जो है वो email opt-in आपको प्लगइन देखने को मिलेगा। तो जैसे कि इधर आप पढ़ भी सकते हैं वर्क विद एनी थीम। तो मैं क्या करूँगा, सिंपल इसको डाउनलोड bloom पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं ये जो है वो इंस्टॉलेशन जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, डाउनलोड डाउनलोड जो है वो स्टार्ट हो चुका है। मैं इस जो है इसको क्लोज कर दूंगा और यहाँ से दोस्तों मैं चूज़ फाइल कर लूँगा जो भी हमने डाउनलोड करी है। तो जैसे कि इधर आप देख सकते हैं bloom डॉट जिप के नाम से एक फाइल आ चुकी है। तो मैं सिंपल इसको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं bloom जो है वो प्लगइन हमारे जो है वो WordPress के अंदर इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें एक काम करना है, इसको एक्टिवेट कर लेना। सिंपल मैं एक्टिवेट के बटन पे क्लिक करूँगा और जैसे कि इधर आप देख सकते हैं ये एक्टिवेट भी हो चुका है। तो यहाँ पर आपको एक टैब देखने को मिल जाएगा bloom का, तो मैं सिंपल इस पर क्लिक करूँगा। तो हम स्टेप बाय स्टेप जो है वो सारी की सारी चीज़ें जो है वो उसको अंडरस्टैंड करते हुए चलेंगे सिंपल।
तो यहाँ पर सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा हमारे पास जो है वो ऑप्शन आ रहे हैं टैब्स के अंदर। ऑप्टिन फॉर्म्स अभी हमारे पास कोई भी नहीं है, तो मैं भी आपको इसको जो है ब्रीफली समझाता हुआ चलूँगा। उसके बाद है हमारे पास ईमेल अकाउंट्स, तो मैं जो है इसको इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। मैं ऑलरेडी जो है वो इसको ऐड कर चुका हूँ, लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताऊँगा कि बेसिकली आप जो है किस तरह इसको जो है वो आ, मतलब इंटीग्रेट कर सकते हैं। कोई भी अगर आप जो है ईमेल सर्विस जो है वो यूज़ कर रहे हैं, ईमेल सॉफ्टवेयर जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। और अच्छी बात यह है कि bloom की ये बेसिकली आपको जो है वो एनालिटिक्स भी प्रोवाइड करेगा, उसके बारे में भी आपको मैं डिस्कस करता हुआ चलूँगा। तो हम आ जाएंगे स्टैटिक्स स्टैटिस्टिक्स पर। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये जो है ऑप्टिन स्टेट्स आपको देखने को मिल जाएगा, वन सब्सक्राइबर, तो यहाँ पर जो है सारी की सारी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये न्यू साइनअप्स आपको देखने को मिल जाएगा। इसी तरह जो है वो लिस्ट जो भी होगी, लिस्ट के अंदर प्रोवाइडर जो है mailchimp है और यहाँ पर सब्सक्राइबर आपको देखने को मिल जाएगा। तो अभी इन चीज़ों के बारे में भी मैं आपको बताता हुआ चलूँगा। तो ये हमारा हो चुका है। उसके बाद आ जाएंगे हम यहाँ पर इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट पर। तो यहाँ से जो है आप इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, जो भी आपका जो है मतलब जितनी भी जो डाटा है आप इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं यहाँ पर bloom की सेटिंग्स, और यहाँ पर आप सिंपल इसको इंपोर्ट भी कर सकते हैं बहुत ज़्यादा सिंपल वे में। उसके बाद आ जाएंगे हम सपोर्ट सेंटर पर। तो सपोर्ट सेंटर के ऊपर आपको जो है वो सिस्टम स्टेटस आपको देखने को मिल जाएगा। Congratulations, all system have checks have pass, your hosting configuration is compatible with DV. तो यहाँ से जो है वो आप जो है मतलब elegant themes के जो सपोर्ट है यहाँ से भी आप उसको दे सकते हैं। यहाँ से remote access chat with support भी कर सकते हैं, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। तो डायरेक्ट जो है आप अपनी जो है मतलब कोई भी अगर प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो सिंपल जो है वो आप elegant themes के जो है मतलब सपोर्ट से मतलब जो है कांटेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर उनको एक्सेस दे सकते हैं ताकि वो आपकी जो है प्रॉब्लम जो भी है, जो भी आप फेस कर रहे हैं इशू, तो वो सिंपल जो है वो सेव कर सकें। यहाँ पर सेफ मोड है तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं, जो मैं मेरे ख्याल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये हमारा जो है वो सपोर्ट सेंटर था। अब आ जाएंगे दोबारा, मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमने चेक कर लिया है, इसको सेटिंग्स भी चेक कर ली है। यहाँ पर हमारे पास bloom अपडेट्स हैं और उसके बाद जो है अपडेट्स के लिए आपको जो है वो एपीआई की आपको एंटर करना पड़ेगा। तो एपीआई की आपको मिल जाएगा माय अकाउंट के अंदर से। तो सारी सारी की सारी चीज़ें जो है वो सेम है। तो हम अब हम एक काम करते हैं, एक्टिव जो है मतलब यहाँ पर आपको ऑप्टिन्स कोई भी आपको देखने को नहीं मिल रहा, तो मैं क्या करूँगा सबसे पहले ऑप्टिन जो है वो फॉर्म जो है वो क्रिएट कर लेंगे। तो सिंपल आ जाएंगे न्यू ऑप्टिन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दोस्तों छः तरीके के आपको ऑप्टिन ऑप्टिन फॉर्म जो है वो देखने को मिलेंगे। एक है पॉपअप फॉर्म है, एक फ्लाई इन है जो कि हमारे पास इधर राइट साइड पे होता है, शो होता है, ब्लो पोस्ट। तो यहाँ पर आपको कोई इंटीग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब इंटीग्रेट तो आपको ईमेल सॉफ्टवेयर के साथ करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर आपको कोई भी जो है मतलब आ, मतलब कोड जो है वो एंटर करने की ज़रूरत नहीं है अपने पोस्ट के जो है वो अंदर। यहाँ पर डायरेक्टली जैसे आप बिलो पोस्ट पे जैसी वो आ, मतलब इसको सेट करेंगे तो ये ऑलरेडी ये सिलेक्ट हो जाएगा और डायरेक्ट आपकी जो है वो आ, पोस्ट के नीचे जो है ये फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगा। तो इनलाइन है तो पोस्ट के अंदर भी अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो कर, कर सकते हैं। और उसके बाद मज़े की चीज़ क्या है, लॉक्ड कॉन्टेंट। ये बहुत दोस्तों बहुत अमेजिंग फीचर है।
और अब अगर आपने बैकलिंको की वेबसाइट पर देखा होगा तो ये आपको देखने को मिल जाएगा कि बेसिकली क्या होता है इसके अंदर भी मैं आपको बताता हुआ चलूँगा विजिट। तो ये विजिट के अंदर भी अगर आप इस साइड बार के अंदर जो है या फिर जो है अपना आप कह सकते हैं कि फुटर के अंदर अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो मैं एक काम करूंगा, सबसे पहले पॉपअप पे आ जाऊंगा। तो पॉपअप हम उसको जो है वो डिज़ाइन कर लेते हैं। तो सिंपल क्लिक कर देना आपको यहाँ पर सबसे पहले सेटअप your opt in form है, सिंपल ऑप्टिन का नाम दे देना है। तो मैं सिंपल टाइप कर दूंगा पॉपअप, पॉपअप bloom, तो ये हमारा नाम आ गया। उसके बाद है हमारे पास फॉर्म इंटीग्रेशन। तो यहाँ पर आपको फॉर्म इंटीग्रेशन देखने को मिलेगी, सिलेक्ट ईमेल प्रोवाइडर। तो यहाँ से आप जो है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं भी आपको इंटीग्रेशन भी बता देता हूँ सिंपल। तो mailchimp आपको सिलेक्ट कर लेना है और मेक श्योर कि आप mailchimp का अकाउंट भी ओपन कर लें। तो यहाँ पर जो है मेरी ऑलरेडी जो है मतलब इंटीग्रेशन हो चुकी है, ऑलरेडी करी हुई है मैंने। तो यहाँ से आप जो है वो कोई भी सभी जो है अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको सेलेक्ट ईमेल लिस्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो मैं एक काम करता हूँ, ईमेल अकाउंट्स पर आ जाता हूँ, उसको ओपन कर लूँगा न्यू टैब में। और मैं एक काम करूँगा, यहाँ से मैं इसको डिलीट कर दूंगा, इसको रिमूव कर दूंगा लिस्ट को। तो अब आ जाएंगे यहाँ पर, एक काम करेंगे, दोबारा मैं रिफ्रेश करूँगा और यहाँ से न्यू ऑप्टिन फॉर्म पॉपअप ले लेंगे। तो अब मैं यहाँ से mailchimp इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपको देखने को मिलेगा हमारे पास जो है वो सेलेक्ट ईमेल प्रोवाइडर आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, ऐड अकाउंट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर हमें अकाउंट नेम और अकाउंट की जो भी हमारे, मतलब जो है एपीआई की जो है वो उसको जो है वो आ, मतलब इंटर करना है यहाँ पर, तो इसको जो है ऑथोराइज कर सकेंगे। तो बहुत सिंपल है, आपको mailchimp की वेबसाइट पे आ जाना है। यहाँ से दोस्तों मैं जो है इसको लॉगिन करूँगा और यहाँ से हमें जो है वो यूज़र नेम ऐड कर देना है और उसके साथ साथ पासवर्ड भी ऐड कर देना है। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो सिंपल आप जो है यहाँ से क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करके अपना अकाउंट बना सकते हैं, जो कि मेरे ख्याल से बहुत सिंपल है। तो मैं भी जल्दी से इसके अंदर लॉगिन कर लेता हूँ। तो ये जो है जैसे कि इधर आप देख सकते हैं मैं लॉगिन हो चुका हूँ अपने अकाउंट के अंदर। एक चीज़ मैं आपको ये बताता चलूँ वो ये कि बेसिकली मैंने अभी तक ईमेल मार्केटिंग के ऊपर कोई वीडियो नहीं बनाया, तो इंशाल्लाह इसके ऊपर डिटेल में एक वीडियो आएगी, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से जो है वो यहाँ पर आ जाएंगे, मेक श्योर कि आप अकाउंट पर क्लिक करें और यहाँ पर हमारे पास अकाउंट पे जो है वो अब हमें यहाँ से क्लिक कर देना है सिंपल। तो मैं अकाउंट पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो हमारे पास अब अकाउंट की सारी इन्फॉर्मेशन होंगी जो आ जाएंगी, ओवरव्यू, यहाँ पर सेटिंग्स, बिलिंग और यहाँ पर हमारे पास है एक्स्ट्राज। तो एक्स्ट्राज पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर हमारे पास एपीआई कीज, इस पर मैं क्लिक कर देना है सिंपल। और उसके बाद हमारे पास जैसे हम स्क्रॉल करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर जो है मैंने डिफरेंट एपीआई कीज जो है वो आ, करी हुई हैं, बनाई हुई हैं, मतलब क्रिएट की हुई हैं। तो आप अगर नहीं करना चाहते, मतलब डिफरेंट जो है वो इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सिंपल आप यहाँ से भी क्रिएट अ की भी कर सकते हैं सिंपल, जैसे मैंने क्लिक किया।
और यहाँ से हमारी एपीआई की जो है वो बन चुकी है। तो मैं सिंपल इसको कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आ जाएंगे, अकाउंट नेम हमें एंटर कर देना है। तो मैं भी यहाँ पर एपीआई की और मैं यहाँ पर अकाउंट नेम जो है हमारा Muhammad Talha nine six five zero one, ये हमारा जो है वो अकाउंट नेम आ चुका है। जैसे कि इधर आप देख सकते हैं। मैं क्या करूँगा, सिंपल ऑथराइज पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेलेक्ट अकाउंट। तो सेलेक्ट अकाउंट हमारे पास ये वाला अकाउंट है और उसके बाद सेलेक्ट ईमेल लिस्ट। तो ईमेल लिस्ट भी आप ये है यहाँ से बना सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास ऑडियंस है, यहाँ से आप ईमेल लिस्ट भी बना सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया इंशाल्लाह इसके ऊपर वीडियो आएगी, आ, पूरी की डिटेल डिटेल में वीडियो लेकर आऊँगा इंशाल्लाह मैं इसके ऊपर। तो अभी बहरहाल हम इसको समझ लेते हैं कि किस तरह हम इसको सिंपल वे में इंटीग्रेट कर सकते हैं। सेलेक्ट ईमेल लिस्ट हो गया, इसको मैं साइट बिल्डर्स के नाम से जो है वो मैंने एक लिस्ट बनाई हुई थी, तो सिंपल मैं ये भी कर लिया। यहाँ पर है हमारे पास इंक्लूड आईपी एड्रेस। तो ये क्या है, अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जो भी आपका जो है सब्सक्राइबर होगा उसका आईपी आईपी एड्रेस जो भी होगा ना, तो वो आपके जो है ईमेल प्रोवाइडर यानी मेल चिम्प के ऊपर ये मतलब bloom जो है वो डीवी bloom जो है वो ऑटोमेटिकली जो है वो ट्रांसफ़र कर देगा। अगर आप इसको करना चाहते हैं तो आप जो है वो इसको इनेबल रखें, अदरवाइज आप इसको डिसेबल रखें। तो यहाँ पर आ जाएंगे हम डिज़ाइन योर फॉर्म। तो ये हमारा नेक्स्ट स्टेप है। इसके अंदर आपको बहुत सारे डिज़ाइन देखने को मिलेंगे और जो कि मेरे ख्याल से बहुत बेसिक डिज़ाइन हैं और जो कि बहुत सिंपल बहुत अच्छे डिज़ाइन हैं। कोई इसमें आ, मतलब जो है वो इतनी ज़्यादा डिज़ाइन हमें ज़रूरत भी नहीं है। तो सिंपल हम इसको सिंपल रख सकते हैं जितना हम रखना चाहें। जैसे मैं अब ये वाला ले लेता हूँ सब्सक्राइब, तो मैंने ये ले लिया और उसके बाद आ जाएंगे यहाँ पर कस्टमाइज़ पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों बहुत ज़्यादा बेसिक चीज़ें हैं, यानी ऑप्शन टाइटल है तो आप इसको टाइटल क्या क्या रखना चाहते हैं ये भी रख सकते हैं। तो मैं इसको सेंटर कर दूंगा। इसी तरह जो है ये हमारे पास मैसेज है, ऑप्टिन मैसेज, ये आप इसको एडिट कर सकते हैं, जो कि मेरे ख्याल से बहुत बेसिक है, तो हम इस पर जाने वाले नहीं हैं। और उसके साथ साथ आपको ये एक जो है वो आइकन देखने को मिलेगा जो हमारे साथ आ, मतलब मूव कर रहा है। तो आप बेसिकली यहाँ पर जैसे ही आप कस्टमाइज़ करेंगे चीज़ों को तो यहाँ पर आप बेसिकली देख सकते हैं कि हमारा फॉर्म किस तरह लग रहा है। दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं बहुत ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। तो हम इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। यहाँ से हमारे पास बैकग्राउंड कलर है, जैसे मैं आपको बताऊँ आ, तो सबसे पहले हम इमेज सेटिंग्स पर आ जाते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। इमेज सेटिंग्स है, यहाँ पर इमेज ओरिएंटेशन है, तो यहाँ पर हम जो है वो इमेज ब्लो पोस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे इधर आप देख सकते हैं तो इमेज जो है वो ब्लो जो है ना मतलब इसके पास टाइटल के नीचे आ रही है, तो इस तरह भी आप रख सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास राइट ऑफ टेक्स्ट भी रख सकते हैं, इमेज जो है वो राइट में आ जाएगा, जैसे कि इधर आप देख सकते हैं राइट में आ गया। तो बहरहाल तो आप इसको चेक कर सकते हैं। मैं इमेज अबव टेक्स्ट कर सकता हूँ और यहाँ से आप इसको अपलोड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आप जो है इमेज लोड इन एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे कि इधर आप देख रहे हैं अभी स्लाइड अप है, तो यहाँ से आप इसको रख सकते हैं। मैं तो आपको कहूँगा कि नो एनिमेशन रखें इसको। हाइड इमेज ऑन मोबाइल, तो आप इसको अगर हाइड करना चाहते हैं मोबाइल पे तो आप ये भी कर सकते हैं। ऑप्टिन स्टाइलिंग पे आएंगे तो यहाँ से आप जो है वो बैकग्राउंड कलर भी जो है वो चेंज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मैं रेड कर दूँ तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर हमारे पास रेड आ चुका है, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है। तो मैं इसको क्लियर कर दूंगा। अब ये खुद ज़्यादा ही बुरा हो जाएगा मेरे ख्याल से। जी हाँ, तो मैं बैकग्राउंड कलर तकरीबन जो है वो इतना रख लेंगे, अब कहीं ज़्यादा बेहतर लग रहा है। तो यहाँ पर हेडर फॉन्ट आपको देखने को मिलेगा, जाते हैं फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, बॉडी फॉन्ट है जो कि मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा बेसिक है, इनके ऊपर हम नहीं जाएंगे, हम सिंपल जो है वो फॉन्ट्स मतलब जो है इसके बारे में समझेंगे ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सकेगा फॉर्म्स के बारे में, क्योंकि अभी हमें छः पाँच और समझने हैं। तो यहाँ पर चूज़ बॉर्डर स्टाइल आपको देखने को मिलेगा, तो ये बॉर्डर स्टाइल है तो आप ये भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये आ गया जैसे कि इधर आप देख सकते हैं, और मैं इसको अभी ऐसे ही रखूँगा। उसके बाद हमारे पास फॉर्म सेटअप आपको देखने को मिलेगा, form orientation, form on bottom, तो फॉर्म ऑन राइट भी कर सकते हैं आप, जैसे कि इधर आप देख सक-, देखने को मिलेगा आपको, तो इस तरह भी रख सकते हैं। तो मैं इसको बॉटम में रखूँगा। और एक जो है नेम फील्ड्स आपको देखने को मिलेगा, तो आप single name field, first first and last name fields भी रख सकते हैं अगर आप रखना चाहें। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगी फील्ड, तो नेम की फील्ड भी आ गई। और यहाँ पर आप जो है वो नेम टेक्स्ट भी कर सकते हैं, तो मैं फुल नेम टाइप करूँगा जैसे, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हमारे पास फुल नेम आ चुका है प्लेस होल्डर की जगह। तो इस तरह भी आप रख सकते हैं। यहाँ पर बटन टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं, और कस्टम फील्ड्स अगर आप और फील्ड्स ऐड करना चाहते हैं तो आप और भी यहाँ से कर सकते हैं। तो फॉर्म स्टाइलिंग ये बहुत बेसिक है, तो आप इसको चेक कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास चूज़ फॉर्म एज जो है स्टाइल, मतलब जो है किस तरह रखना चाहते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। डिवाइडर आप इसको कह सकते हैं, जैसे कि इधर आप देख सकते हैं। तो बहरहाल तो यहाँ पर फॉर्म फुटर टैक्स है, यहाँ पर हमारे पास कोई फुटर टैक्स हमारे पास नहीं है, मौजूद नहीं है, जैसे कि इधर आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ से इसको भी दे सकते हैं। सक्सेस मैसेज है, कस्टम सीएसएस है, अगर इसको मजीद आप कस्टमाइज़ करना चाहते हैं और अगर आपको कस्टम सीएसएस के बारे में मालूमात है तो आप इसको यहाँ से भी कर सकते हैं। तो बहरहाल अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिस्प्ले सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। लोड इन सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगा, तो इंट्रो एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा, फेड इन, तो फेड इन भी रखना चाहते हैं तो आप ये भी रख सकते हैं। तो मैं आपको कहूँगा कि आप जो है कोई सा भी रखना चाहते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है, तो फेड इन ही रख लेते हैं अभी, या आ, जी हाँ फेड इन ही रख लेते हैं अभी। तो ट्रिगर आफ्टर टाइम डिले, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ट्रिगर आफ्टर टाइम डिले, तो जितना टाइम जो है मतलब डिले होगा तो उस कितने टाइम के बाद ये शो होगा। तो यहाँ पर ट्वेंटी सेकेंड अभी वो सिलेक्टेड है, तो हम इसको जो है वो टेन सेकेंड रखेंगे ताकि हम इसको तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ट्रिगर आफ्टर इन एक्टिविटी, तो यहाँ पर जो है आप इसको भी इनेबल कर सकते हैं at the bottom bottom of the post, मतलब जैसे ही वो स्क्रॉल करेगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे ही बॉटम में पहुंचेगा ट्रिगर आफ्टर कमेंटिंग, जैसे ही वो कमेंट करेगा आपके पोस्ट के ऊपर तो यहाँ पर भी आपको जो है वो डायरेक्ट पॉपअप शुरू हो जाएगा, मतलब शो हो जाएगा। इसी तरह ट्रिगर आफ्टर स्क्रॉल स्क्रॉलिंग, तो स्क्रॉलिंग के वक्त भी कर सकते हैं। ट्रिगर आफ्टर परचेजिंग, तो ये परचेज के बाद भी आप कर सकते हैं, थैंक यू पेज के ऊपर शो कर सकते हैं। ट्रिगर ऑन क्लिक, तो क्लिक के ऊपर भी आप कर सकते हैं। डिस्प्ले, जैसी मतलब अगर कोई वेबसाइट पे जैसे मैं ये mailchimp की मेरा अकाउंट खुला हुआ है, तो जैसे मैंने यहाँ पर ब्राउज कर रहा हूँ और मैंने जैसे ही क्लिक किया यहाँ पर, जैसे मैंने क्लिक किया, कोई भी क्लिक करूँगा तो डायरेक्ट जो है फॉर्म हमारे पास शो हो जाएगा। तो ये आप इसको चेक कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अमेजिंग फीचर्स हैं ये। डिस्प्ले वंस पर सेशन, तो अगर आप एक दफ़ा से आ, मतलब जो है वो शो करना चाहते हैं तो आप एक दफ़ा भी कर सकते हैं।
और मैं तो यही करूँगा कि आप इसको जो है वो इनेबल रखें, हाइड ऑन मोबाइल, तो आप इसको भी कर सकते हैं। ऑटो क्लोज आफ्टर सब्सक्राइब, तो जी हाँ ऑटो क्लोज हो जाएगा। Display on everything home home page, तो हम यहाँ पर सिर्फ पोस्ट के ऊपर भी कर सकते हैं, या फिर हम जो है होम पेज के ऊपर भी कर सकते हैं, या फिर हम एवरीथिंग मतलब जो जो पेजेस होंगे तो यहाँ पर भी हम इसको कर सकते हैं। अदरवाइज हम जो है ब्लॉग पेज हो गया और यहाँ पर पेज के ऊपर भी कर सकते हैं, जो कि मेरे ख्याल से सही है। तो कैटेगरी पेजेस है, आर्काइव पेजेस है, टैग टैग्स के ऊपर हम शो नहीं करना चाहते, टैग्स के ऊपर हम नहीं शो करना चाहते हैं। डिस्प्ले ऑन these categories, तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने दो तीन कैटेगरीज बनाई हुई हैं। तो आप स्पेसिफिक कैटेगरीज के ऊपर जो है वो स्पेसिफिक पोस्ट मतलब जो है ये फॉर्म भी आ, मतलब जो है वो शो करवा सकते हैं, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा डिटेल में टारगेटिंग आप इसको कर सकते हैं। तो डिस्प्ले ऑन these पे जहाँ से एक्सक्लूड इंक्लूड कर सकते हैं, जो कि बेसिक है बहुत ज़्यादा। तो मैं सक्सेस सेक्शन पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर सक्सेस जो है मैसेज दे देना चाहते हैं, जो हमने मैसेज यहाँ पर डिज़ाइन के अंदर जो है वो आ, मतलब ऐड किया था, तो आप वो भी रख सकते हैं। अदरवाइज आप जो है वो रीडायरेक्ट टू यूआरएल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको यूआरएल जो है वो ऐड कर देना है आफ्टर रीडायरेक्ट, मतलब आफ्टर जो है वो जैसे ही वो सबमिट करेगा ईमेल तो ये रीडायरेक्ट कर देगा। तो मैं सेव एंड एग्जिट पे क्लिक करूँगा। तो अभी हम इसको चेक कर लेते हैं, विजिट साइट करेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर 10 सेकंड के अंदर जो है ये ये हमारे पास फॉर्म जो है वो शो हो चुका है। तो इस तरह दोस्तों आप इसके साथ जो है वो उसको और जो है मजीद जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है बड़ी ज़बरदस्त बात ये है, यहाँ पर आपको जो है A B testing, A B testing basically क्या होता है, ऐड वेरिएंट, आप यहाँ से जो है वो एक और फॉर्म ऐड कर सकते हैं। मतलब क्या है, अब यहाँ पर जैसे आप अभी आपने देखा कि एक पॉपअप हमारे पास आया था, तो मतलब ये है कि ए बी टेस्टिंग के अंदर मतलब ये होता है कि आप जो है दो फॉर्म सेट कर सकते हैं और दो फॉर्म मतलब एक ही जो है पर्पस के लिए आप सेट कर सकते हैं, मतलब और उसके बाद आप चेक कर सकते हैं कि कौन सा ज़्यादा जो है बेटर परफॉर्म कर रहा है। इसी तरह दोस्तों वो सेल्स फनल के अंदर भी होता है और बहुत सारी चीज़ों के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा। तो आप सेम काम है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ जो है वो मतलब ऐड कर देना है, दैट्स इट, उससे ज़्यादा आपको कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। तो ए बी टेस्टिंग को मैं इसको डिसेबल रखूँगा और यहाँ से आप इसको कर सकते हैं, सेम चीज़ है। तो ये है कि जितनी दफ़ा जो है आप मतलब आप बाज़ वक़्त ये दिखाएगा पॉपअप, ये वाला पॉपअप दिखाएगा और दूसरी दफ़ा जो है आप कोई और सा पॉपअप भी डिस्प्ले कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास मेन मेक इनएक्टिव कर सकते हैं, अगर आप इसको मतलब अगर आप इसको शो नहीं करना चाहते तो नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर डुप्लीकेट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और यहाँ पर इसको एडिट कर सकते हैं। तो ये था हमारा पॉपअप फॉर्म। तो हम जल्दी से जो है वो दूसरे फॉर्म्स की तरफ बढ़ते हैं। तो फ्लाई इन तो सब सेम है, तो मैं जल्दी से उसको ओपन कर लेता हूँ। तो सारे हम जान लेते हैं और यहाँ पर मैं सेम काम करूँगा, mailchimp मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा, सेम अकाउंट है। तो आप यहाँ से दोस्तों ये जो है बेसिकली सेम चीज़ है, कोई इसमें मसला नहीं है। तो मैं अभी आपको शो करा रहा हूँ कि बेसिकली नज़र किस तरह आता है।
तो यहाँ से कोई सा भी डिज़ाइन हम ले लेंगे और उसका प्रीव्यू कर सकते हैं यहाँ से हम। तो ये हमारा फॉर्म है, तो इसको मज़ीद कस्टमाइज़ कर सकते हैं आप। डिस्प्ले सेटिंग में आ जाएंगे तो यहाँ से आपको जो है फ्लाई इन ओरिएंटेशन आपको देखने को मिलेगा, choose orientation right left centre, इतना भी जो है मतलब राइट में रखना चाहते हैं, लेफ्ट या सेंटर कब शो का कहाँ पर शो हो। लोड इन सेटिंग्स, तो आपको इंट्रो एनिमेशन स्लाइड अप और यहाँ पर ट्रिगर आफ्टर टाइम डिले, तो जी हाँ हम इसको जो है पाँच सेकंड के अंदर शो करेंगे, पाँच सेकंड के अंदर। बाकी सब चीज़ें दोस्तों सेम है, तो आप इसको चेक कर सकते हैं। तो एवरीथिंग कर देंगे इसको और यहाँ पर सक्सेस एक्शन है, सेव एंड एग्जिट करेंगे। यहाँ पर मैं आके इसको री, मतलब रिफ्रेश कर दूंगा। तो जी हाँ दोस्तों, आप जैसे कि देख सकते हैं हमारे पास जो है वो इन लाइन फॉर्म जो है वो आ चुका है। तो इस तरह ये हमारे पास पॉपअप भी आ चुका है। तो इस तरह दोस्तों आप जो है उसके साथ मजीद जो है वो कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो ये हमारे पास आ चुका है। तो अब आ जाएंगे दोबारा न्यू ऑप्टिन फॉर्म के ऊपर, ब्लो पोस्ट है, तो ब्लो पोस्ट के अंदर भी आप इसको मतलब जो है वो सेट कर सकते हैं। तो मेरा कोशिश ये है कि सारे के सारे आपको बताता हुआ चलूँ ताकि आपको एक अच्छी तरीके से अंदाज़ा हो जाए। Muhammad Talha और यहाँ पर साइट बिल्डर्स आ जाएंगे दोबारा, और मैं यहाँ पर ये वाला ले लूँगा यहाँ पर, जी हाँ। उसके बाद कस्टमाइज़, सारी की सारी चीज़ें दोस्तों सेम है, कोई इसके अंदर डिफरेंस नहीं है। डिस्प्ले सेटिंग्स करेंगे तो यहाँ पर पोस्ट है, आप जो कैटेगरी डिफरेंट कैटेगरी डिफरेंट कैटेगरीज के लिए दोस्तों आप जो है डिफरेंट कॉल टू एक्शन रख सकते हैं, डिफरेंट लिस्ट बना सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इंशाल्लाह इसको मैं मेल जो हमारा जो है मतलब हमारी जो है वो वीडियो आएगी ईमेल मार्केटिंग के ऊपर, उसके ऊपर मैं आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से समझाऊंगा। तो यहाँ पर मैं पोस्ट को ओपन कर लेता हूँ और हमारे पास पता नहीं है क्यों किस तरह शो हो रहा है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जैसे मैं स्क्रॉल करूँगा तो ये पॉपअप तो आ चुका है हमारे पास, इनलाइन भी आ चुका है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हमारे पास जो है वो पोस्ट के नीचे जो है वो ऑलरेडी अब शो होना शुरू हो गया है। तो इस तरह भी दोस्तों आप इसको कर सकते हैं। तो आपको कोई भी जो है मतलब कोड को जो है वो एम्बेड करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली जो है वो शो हो जाएगा। तो ये हमारे पास ये भी आ चुका है। तो अब हम एक और जान लेते हैं, न्यू ऑप्टिन आ जाएंगे और ये इनलाइन भी दोस्तों सेम है, इसके अंदर आपको कोड मिलेगा। तो ये भी मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ कि कहीं जो है ना बहुत सारे लोग फिर सवाल करते हैं तो फिर अच्छा नहीं लगता कि मेरी कोशिश ये होती है कि सारी की सारी चीज़ें जो है आपको समझाता हुआ चलूँ। तो यहाँ पर आ जाएंगे, तो मैं ये वाला ले लूँगा इस दफ़ा। कस्टमाइज़ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर सक्सेस सेक्शन है और यहाँ पर जनरेट कोड आपको आपको देखने को मिलेगा, एक है सेव एंड एग्जिट और यहाँ पर है हमारे पास जनरेट कोड। तो मैं जनरेट कोड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा। और अब मैं जहाँ भी इसको शो कराना चाहता हूँ मैं पोस्ट में आ जाऊँगा, पोस्ट ओपन कर लेंगे हम, एडिट करेंगे इसको। तो यहाँ पर पोस्ट के अंदर आने के बाद मैं यहाँ पर जो है इमेज के ऊपर जो है वो फॉर्म को मतलब शो करना चाहता हूँ। तो सिंपल यहाँ से मैं शॉर्ट कोड को ले लूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे हम सिंपल जो भी हमने जनरेट किया था कोड, अपडेट करेंगे उसको और यहाँ पर आने के बाद प्रीव्यू कर लेंगे इसको न्यू टैब में।
तो यहाँ पर आपको ये फॉर्म देखने को मिल जाएगा। इसको आप मजीद भी जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया। तो ये हमारे पास ये फॉर्म भी आ चुका है, इसको मैं रिमूव कर दूंगा यहाँ से और मैं एक काम करूँगा, इसको ओपन रखूँगा क्योंकि अभी इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आ जाएंगे न्यू ऑप्टिन फॉर्म में। तो यहाँ पर दोस्तों विजिट में जो है वो बेसिकली सेम चीज़ है, कोई इसके अंदर कोई डिफरेंट नहीं है, सिर्फ आपको जो है वो शॉर्ट कोड दोबारा मिलेगा। तो आप जो है वो इसको जो है यहाँ पर अपीयरेंस में आने के बाद यहाँ पर विजिट्स में जिस तरह हम साइड बार के अंदर mailchimp का मैंने आपको बताया था, तो सिंपल वे में आप इसको भी मतलब ऐड कर सकते हैं। अब आ जाएंगे दोस्तों, बहुत अमेजिंग चीज़ ये है, ये लॉक्ड कॉन्टेंट, मतलब अपने कंटेंट को जो है आप किस तरह लॉक कर सकते हैं bloom ऑप्टिन की या email opt-in की मदद से। सिंपल मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर सब चीज़ें दोस्तों सेम है, तो मैं अभी इसके अंदर नहीं पढ़ूंगा दोबारा। तो यहाँ पर आ जाएंगे, इसको नेक्स्ट करेंगे और मैं कोई से भी डिज़ाइन यहाँ से ले लूँगा। चलें ये वाला हम ले लेते हैं, ये वाला नहीं तो कम अज़ कम हम आ, सिंपल ये ले लेते हैं। और उसके बाद आ जाएंगे कस्टमाइज़ और बाकी चीज़ें दोस्तों वो सेम है। तो मैं यहाँ पर एक काम करूँगा, यहाँ पर टाइप कर दूंगा subscribe to unlock the content, ठीक है। ये हमारे पास जो है वो हेडिंग आ चुकी है, तो हम इसको प्रीव्यू भी कर सकते हैं। तो ये हमारे पास आपको देखने को मिलेगा। तो हम इसको जो है वो सेंटर लाइन कर देंगे, एक काम करेंगे और इसको भी मैं सेंटर लाइन कर दूंगा। तो जी हाँ, यहाँ से आप जो है सब चीज़ें बेसिक हैं, बहुत सेम है, हमने जैसा भी देखा है उसको। तो जनरेट शॉर्ट कोड पे क्लिक करूँगा मैं और सबसे पहले मैं सेव एंड एग्जिट कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर माई न्यू ऑप्टिन, तो ये लॉक कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ से जनरेट शॉर्ट कोड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली अब ये क्या है, ये आपको एक है ओपन कोड है, मतलब जो है एक ओपन टैग है और एक है क्लोजिंग टैग। तो मतलब हमें जो है मतलब जहाँ से जहाँ तक का हमें कंटेंट जो है वो ओपन मतलब जो है क्लोज करना है, उसको छुपाना है, तो हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, पूरा का पूरा आप कॉपी करें और यहाँ से कॉपी करें। कॉपी करने के बाद अब मैं आपको बताऊंगा कि मिसाल के तौर पे आप जो है आ, मतलब स्पेसिफिक एरिया, मतलब ये चीज़ जो है इमेज, मतलब ये आपने देखा होगा ये, तो ये चीज़ जो है मतलब आप जो है वो लिस्टिंग जो है उसको मतलब छुपाना चाह रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, मतलब जो हाइड करना चाह रहे हैं, तो मैं यहाँ से आ जाऊँगा, इसको एंटर करूँगा और यहाँ पर मैं टाइप कर दूंगा शॉर्ट कोड हमारे पास ऑलरेडी है, तो मैं सिंपल यहाँ पर पूरा का पूरा कोड पेस्ट कर दूंगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से कंटेंट को रिमूव करेंगे, तो क्लोजिंग टैग है उसको हम रिमूव कर देंगे, सिर्फ ओपन जो टैग है हम उसको जो है मतलब इसको बरकरार रखेंगे, यहाँ पर मतलब ऐड रखेंगे। इसका मतलब क्या है कि हम यहाँ से लेकर और यहाँ तक का कंटेंट है उसको हम छुपाना चाह रहे हैं, मतलब हाइड करेंगे। तो बाकी हमारे पास सारा का सारा डिस्प्ले होगा। शॉर्ट कोड ले लेंगे और सिंपल मैंने ये क्लोजिंग टैग आपको दे दिया। सिंपल करना, जहां से जहां तक का आपको कंटेंट जो है मतलब हाइड करना है, वहां पर आप जो है मतलब उसके शुरू में आप ओपनिंग टैग और उसके बाद जो है जहां तक आपको छुपाना है हाइड करना, तो आप क्लोजिंग टैग दे देंगे। अपडेट करेंगे सिंपल और हम इसको प्रीव्यू कर लेते हैं।
एंड बूम। तो यहाँ पर दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं हमारे पास ना इमेज हमें शो हो रही है, ना हमारे पास हमारे पास ना लिस्टिंग शो हो रही है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पूरा का पूरा कंटेंट जो है वो हाइड हो चुका है। तो मैं काम करूँगा यहाँ पर सिंपल जो है वो टाइप कर दूंगा अपना email address demo purpose Gmail dot com. अब मैंने इसको सब्सक्राइब किया, तो सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं ये कंटेंट जो है वो अनलॉक हो चुका है, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा अमेजिंग दोस्तों ये फीचर है। तो आप इसको ट्राई करें, मेक श्योर कि आप इसको चेक कर लें। और यहाँ पर आ जाएंगे दोस्तों, अब हम ये जो है सारे के सारे हमने फॉर्म जो है वो इसको बनाना सीख लिया। तो अब आ जाएंगे हम एनालिटिक्स के ऊपर, तो स्टैटिस्टिक्स के ऊपर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ऑप्टिन स्टेट्स देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको जो है क्लियर स्टेट्स और यहाँ पर रिफ्रेश, यहाँ पर आपको माई ऑप्टिन्स देखने को मिल जाएगा फॉर ब्लॉग और उसको न्यू साइनअप्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो वन सब्सक्राइबर है, जैसे कि इधर आप देख सकते हैं साइट जो है लिस्ट के अंदर वन सब्सक्राइबर है। तो यहाँ पर जो है आपको ये सारी की सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। और इसके साथ साथ हम आ जाएंगे यहाँ पर ऑप्टिन फॉर्म्स के अंदर आ जाएंगे। तो यहाँ पर भी दोस्तों आप इसको चेक कर सकते हैं, इंप्रेशंस आप देख सकते हैं, कन्वर्जन्स देख सकते हैं और यहाँ पर कन्वर्जन रेट भी देख सकते हैं, मतलब कितना परसेंट जो है वो कन्वर्जन रेट आ रहा है। तो इस तरह दोस्तों आप जो है वो ईमेल जो है ऑप्टिन फॉर्म्स बना सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल वे में, बहुत ज़्यादा लाइट वेट दोस्तों प्लगइन है। आपकी जो है वेबसाइट की स्पीड को जो है ये ख़त्म नहीं करेगा, मतलब ख़राब नहीं करेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर पसंद आई तो दोस्तों मेक श्योर कि आप इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप WordPress बिगनर हैं, WordPress के बारे में मज़ीद सीखना चाहते हैं तो मेक श्योर दोस्तों कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें, ताकि जब भी मेरी कोई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप जो है दिन ब दिन कुछ नया सीख सकें। तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन के अंदर।